अस्सलाम डियर स्टूडेंट्स, मैं आपकी टीचर Yousra Asim. आज का लेक्चर स्टार्ट करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो काइंडली कर लीजिए और बेल आइकन पर भी क्लिक कर दीजिए। आज हम chapter 11 का लेक्चर नंबर 4 स्टडी करेंगे और इसके अंदर हम डिफरेंट पॉइंट्स को देखेंगे। पॉइंट्स क्या हैं, if statement क्या होती है, ठीक है, और if statement कैसे काम करती है, इसको हमने फ्लो चार्ट के ज़रिए भी एक्सप्लेन करना है। इसके साथ साथ इसकी limitations क्या हैं सिंपल if statement की, हम इसको एक्सप्लेन करेंगे एक प्रोग्राम के साथ, और किस तरह से जो if statement है वो कुछ प्रॉब्लम्स को सॉल्व नहीं कर सकता इजीली, ये हम देखेंगे। If statement क्या है, हमने प्रीवियस लेक्चर में देखा कि डिफरेंट टाइप के कंट्रोल स्ट्रक्चर होते हैं जो कि C लैंग्वेज में मौजूद होते हैं, जिनमें से एक था सिलेक्शन स्ट्रक्चर, जिसमें हम सिलेक्शन के साथ अब डिफरेंट जो हैं statements उनको रन कर रहे होते हैं, वन आफ्टर द अदर नहीं रन होती, ठीक है। हम अपनी मर्ज़ी से कुछ कोड को एग्जीक्यूट कर सकते हैं और कुछ कोड को इग्नोर कर सकते हैं। तो ये सिंपलेस्ट फॉर्म है सिलेक्शन स्ट्रक्चर की, that is the if statement. ये डिसीजन मेकिंग statement भी इसको बोलते हैं। ये जो है वो एग्जीक्यूट करता है या फिर इग्नोर करता है एक या एक से ज़्यादा statements को। और क्यों इग्नोर करेगा, किस बेस पे इग्नोर करेगा, वो एक कंडीशन को टेस्ट करेगा और उसके बाद इग्नोर करेगा या फिर एग्जीक्यूट करेगा सर्टेन statements को, ठीक है। और इस मकसद के लिए इसको उस कंडीशन को एवेलुएट करना पड़ेगा, ठीक है, कि वो ट्रू रिटर्न करती है या फॉल्स रिटर्न करती है, उसके हिसाब से ये बाकी statements को एग्जीक्यूट करेगा। अगर तो ट्रू रिटर्न करती है वो कंडीशन, ठीक है, तो if statement के बाद आने वाली जो भी statements हैं वो एग्जीक्यूट हो जाएंगी। और अगर वो फॉल्स रिटर्न करती हैं तो if statement के पूरा जो भी उसका कोड है उसको इग्नोर करके जो कंट्रोल है वो नेक्स्ट इंस्ट्रक्शन को एग्जीक्यूट करना स्टार्ट कर देगा। फॉर एग्जांपल ये if condition है, अगर ये ट्रू होती है तो statement 1 एग्जीक्यूट होगी और अगर ये फॉल्स होती है तो statement 2 पे कंट्रोल चला जाएगा और ये टोटली इग्नोर हो जाएगी if, if condition और statement 1। इसी तरह हम एक या एक से ज़्यादा नंबर ऑफ statements जो हैं वो भी IF के अंदर लिख सकते हैं। उसके लिए हमें ये डेलीमीटर्स का यूज़ करना पड़ेगा और उसके अंदर हम ढेर सारी statements, अगर IF की कंडीशन ट्रू होती है या फॉल्स होती है उस सूरत में हम डिफरेंट नंबर ऑफ statements को या तो एग्जीक्यूट कर सकते हैं या फिर इग्नोर कर सकते हैं। जब हम IF के अंदर उसकी बॉडी के अंदर ढेर सारी नंबर ऑफ statements को लिखते हैं, जिस तरह इधर मैंने लिखा हुआ है statement 1 से एम तक, तो इसको हम बोलते हैं कंपाउंड statements, क्योंकि ये एक से ज़्यादा हैं।
अब अगर हमने इसका फ्लो चार्ट बनाना है तो देखते हैं कि ये किस तरीके से if statement काम करती है। सबसे पहले कंडीशन टेस्ट होगी। कंडीशन अगर तो फॉल्स है तो नेक्स्ट statement पे कंट्रोल चला जाता है, जैसे हमने प्रीवियसली देखा। और अगर ट्रू है तो नंबर ऑफ स्टेटमेंट्स जो कि इफ़ का पार्ट हैं वो चलना स्टार्ट हो जाएंगी। ठीक है, अब हम एक प्रोग्राम सॉल्व करते हैं जिसमें आपने एक इनपुट लेना है नंबर, ठीक है, कोई भी इंटीजर लेना है, और अगर आपने वो नंबर ग्रेटर देन हंड्रेड पाया तो आपने जी डिस्प्ले करना है एक मैसेज कि नंबर इज़ ग्रेटर देन हंड्रेड। अब देखिए मेन की बॉडी में चले जाएं आप, सी की पहली statement है इंटीजर एन, ठीक है जी, एक इंटीजर लेंगे आप, ठीक है, जो कि एन वेरिएबल वैल्यू स्टोर करेगी। आपने यूज़र से स्कैन करवा लिया है। अब उस नंबर पर आपने कंडीशन लगानी है, तो if number is greater than hundred तो क्या होगा, आपने प्रिंट करना है number is greater than hundred, ठीक है। और अगर ये फॉल्स हो जाती है, ठीक है, आपने नंबर लेस देन हंड्रेड एंटर किया हुआ है, फॉर एग्जांपल आपने नाइन एंटर किया हुआ है, ठीक है, तो उस सूरत में ये इफ़ नहीं चलेगी और प्रिंट एफ ओके, तो ओके प्रिंट हो जाएगा। तो इस तरीके से if statement जो है वो किसी भी statement को चलाएगी या इग्नोर करेगी। नेक्स्ट प्रोग्राम है कि आपने इनपुट लेने हैं दो नंबर और देखना है कि अगर जो आपका सेकंड नंबर है क्या वो पहले नंबर का स्क्वायर है, मतलब पहले नंबर को अगर हम दो बार मल्टीप्लाई करें तो क्या आंसर नंबर टू के इक्वल आएगा या नहीं आएगा। ठीक है, तो आपने दो नंबर्स ले लिए, इंटीजर नंबर वन नंबर टू, और यूज़र से स्कैन करवा लिए। उसके बाद आपने कंडीशन लगाई if statement के अंदर कि अगर नंबर इंटू नंबर, मतलब नंबर वन जो है उसको दो बार हम मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या is equal to is equal to का मतलब कि वो बराबर आ जाता है नंबर टू के। ठीक है, तो अगर जो कंडीशन ट्रू हो जाती है तो डेफिनेटली सेकंड नंबर जो है वो फर्स्ट नंबर का स्क्वायर होगा। तो हम क्या प्रिंट कर रहे हैं, second number is square of first number. ठीक है, और अगर ये इफ कंडीशन ट्रू नहीं होती तो प्रोग्राम विदाउट एनी आउटपुट बिल्कुल क्लोज हो जाएगा, एग्जीक्यूशन बंद हो जाएगी, क्योंकि इधर हमने फर्दर कोई statement नहीं दी हुई। अब हमने चूंकि if statement के फ्लो चार्ट को भी देख लिया है, जेनेरिक सिंटेक्स को भी देख लिया है, फ्लो ऑफ एग्जीक्यूशन भी देख लिया है कि किस तरीके से कुछ statement चलेंगी कुछ इग्नोर हो जाएंगी। तो यहाँ पर हमें लिमिटेशन की बात करनी है कि if statement में क्या है, क्यों ये लिमिटेड इसका स्कोप है। ये इसका यूज़ डिफरेंट प्रोग्राम्स में लिमिटेड है। उसकी वजह क्या है कि जब एक कंडीशन ट्रू हो जाती है इफ़ की, ठीक है, तो इफ़ की स्टेटमेंट्स चलती हैं, ठीक है, और अगर वो गिवन कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो अल्टरनेट कोई भी एक्शन नहीं है कि फर्दर प्रिंटिंग में क्या आना चाहिए। कंट्रोल नेक्स्ट statement पे मूव कर जाता है। अल्टरनेट डिसीजन के लिए टू वे डिसीजन मेकिंग नहीं है कि अगर if statement true है तो ये कर दो और अगर ट्रू नहीं है तो ये कर दो, ऐसा कोई यहाँ पर सीन नहीं है। Two way decisions handle if नहीं कर सकती। तो इसका क्या एक सोल्यूशन माइंड में आता है कि हम एक से ज़्यादा नंबर ऑफ इफ्स को यूज़ कर लें, लेकिन जो भी प्रॉपर वे नहीं है इस प्रॉब्लम को सॉल्व करने का, अगर हमने एक से ज़्यादा यानी कि दो डिसीजंस लेने हैं किसी भी प्रोग्राम के अंदर। फॉर एग्जांपल आप ये न्यूमेरिकल देखिए, इसमें आपने एक नंबर लिया हुआ है, अगर नंबर बड़ा है ज़ीरो से तो पॉजिटिव प्रिंट हो जाता है, नंबर छोटा है ज़ीरो से तो नेगेटिव प्रिंट हो जाता है। तो आपने ये सोल्यूशन निकाला कि अगर इफ़ पहली नहीं ट्रू तो चले हम एक और इफ़ लगा लेते हैं, शायद वो ट्रू हो जाए। बिलफर्ज दोनों ही फॉल्स हैं तो क्या होगा, इधर कोई सोल्यूशन नहीं है आपके पास, ठीक है। या फिर अगर आपने जो पहली if statement है इसको इग्नोर कर दिया, ये लिखी ही नहीं है प्रोग्राम में, और आप कोई पॉजिटिव नंबर एंटर कर देते हैं तो डेफिनेटली वो पॉजिटिव नंबर जो है, ये वाली जो इफ़ है सिर्फ फ़िलहाल यही लिखी हुई है और सेकंड इफ़ जो है आपको फॉल्स रिटर्न करेगी, लेकिन फॉल्स रिटर्न करेगी तो आगे फर्दर प्रोग्राम क्लोज हो रहा है, यानी कि ये इफ़ भी नहीं चलनी, ठीक है। तो आपके पास आउटपुट में कुछ भी प्रॉपर मैसेज नहीं आया है। आपके प्रोग्राम को प्रॉपर रिस्पॉन्स करना चाहिए कि अगर लेट सपोज कोई कंडीशन फॉल्स हो जाती है तो फॉल्स होने के लिए आगे फर्दर जो आपका यूज़र है उसको पता चलना चाहिए कि अब आउटपुट क्या है फॉल्स की सूरत में भी। तो इसका सोल्यूशन क्या है कि आप if else structure को यूज़ करते हैं इस टाइप के टू वे डिसीजंस के लिए, जिसको हम इंशाल्लाह फर्दर स्टडी करेंगे। आज का लेक्चर कैसे लगा लाजमी बताइएगा।